Hello everyone, welcome to ITI study channel. आज की जो क्लास है हमारी, उसमें हम निम्मी के जो इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज़ है उसका मॉड्यूल फर्स्ट का पेपर सॉल्व करते हैं। ये आईटीआई के अलावा आप जो भी कंपटीशन एग्ज़ाम दोगे आईटीआई से रिलेटेड इलेक्ट्रिशियन ट्रेड के लिए, तो उसमें ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेंगे। तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं कि डीसी जनरेटर में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है। तो आपको ये एक डायग्राम दिया गया है, इसमें आपके इस भाग के नाम को बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा C, commutator razor. Next question को देखते हैं, डीसी जनरेटर का नाम क्या है। यह आपको एक डायग्राम दिखाया गया है, इस डायग्राम को देख करके आपको पता लगाना है कि यह किस प्रकार के डीसी जनरेटर को उसमें दर्शाया गया है। इसमें देखो आर्मेचर को बताया गया है, ये आर्मेचर है, ये दो प्रकार की इसमें फील्ड वाइंडिंग को बताया गया है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है इसका A, differential long shunt compound generator है। ये क्या है ये? Differential long shunt compound generator. Question number तीन है, डीसी जनरेटर में प्रेरित ईएमएफ की दिशा ज्ञात करने के लिए किस नियम का उपयोग किया जाता है। तो हमेशा डीसी जनरेटर आएगा, उसमें ईएमएफ की दिशा को ज्ञात करने के लिए। इसमें आपको देखो तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, तो इसका करेक्ट आंसर है फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम। हमेशा डीसी जनरेटर में फ्लेमिंग के दाहिने हाथ के नियम का उपयोग करते हैं, उससे आपको ईएमएफ की दिशा ज्ञात हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार, डीसी जनरेटर में उत्पन्न ईएमएफ की गणना करने के लिए किस सूत्र का उपयोग किया जाता है। तो डीसी जनरेटर में ईएमएफ की गणना करने के लिए जो सूत्र काम में लेते हैं वो होगा इसमें ऑप्शन नंबर सी, इसमें होगा ई बराबर फाइव जेड एन पी बटे साठ इंटू ए, जहाँ पे क्या है इसमें फाइव तो है फ्लक्स, जेड है इसमें चालकों की संख्या, एन आर्मेचर की घूर्णन गति, पी है नंबर ऑफ पोल्स और ए है उसमें समानांतर पथों की संख्या। तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो गया आपका, सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला देखते हैं आप क्वेश्चन नंबर पाँच, ईएमएफ की गणना करने का सूत्र क्या है? अब ये किसमें दे दिया आपको, देखो डीसी मोटर का आ गया है कि डीसी मोटर में ईएमएफ की गणना करने का सूत्र क्या होता है। तो मैंने देखो डीसी मोटर का आपके वीडियो बनाया है, उसमें मैंने आपको बताया कि ईएमएफ की गणना करने का सूत्र क्या होता है, जो मैं वापस आपको बता रही हूँ। इसका जो फॉर्मूला होता है वह होगा V बराबर, V बराबर होता है आपका E B, E B plus I A into R A होता है। क्या होता है, ये ऊपर वाला क्वेश्चन सॉल्व करके बता रही हूँ उसमें कि जो डीसी मोटर होती है उसमें जो अप्लाई वोल्टेज का मान होता है उसको विरोधी विद्युत वाहक बल और आर्मेचर ड्रॉप दोनों को सहन करना पड़ता है। इस कारण से जो अप्लाई वोल्टेज का मान होता है वह E B plus I A into R A के योग के बराबर होगा। और आपको इस क्वेश्चन के अंदर क्या मान पूछ रहा है, ई बी का मान पूछ रहा है। तो ई बी का मान आपको गणना करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि ई बी बराबर क्या हो जाएगा इसमें, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सी, ई बी बराबर V minus I A into R A. पीछे आपको यूनिट्स के ध्यान रखना है। यदि आपको ई एम एफ का मान पूछ रहा है तो यूनिट हमेशा पीछे उसमें वोल्ट ही आएगी। हो सकता है आपको एग्जाम के अंदर फॉर्मूला वो का वो दे दे और पीछे यूनिट आपको एम्पियर में दे देगा, तो आप उसमें कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि ई एम एफ की जो यूनिट होती है हमेशा विद्युत वाहक बल हो, चाहे वोल्टेज हो, चाहे विभवांतर हो, इनकी यूनिट हमेशा किसमें होती है, वोल्ट में होती है। अगला क्वेश्चन है आपको, डीसी जनरेटर में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है। देखो इसमें आपको ज़्यादातर क्वेश्चन है जो इमेजेस डीसी जनरेटर के जो भाग है, उनके जो जनरेटर के जो टाइप्स है, उनके आधार पर ही इसमें ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे हुए हैं, क्योंकि फर्स्ट ईयर में भी अभी आपके जो सीबीटी एग्ज़ाम हुआ था उसमें भी मोस्टली ज़्यादातर क्वेश्चन थे वह इमेजेस और डायग्राम के आधार पर ही थे। तो आप इन क्वेश्चन को ज़्यादा फोकस करें, इन क्वेश्चन को आप ज़्यादा अच्छी तरह से तैयार करें। तो आपको क्वेश्चन नंबर छः में आपको क्या पूछ रहा है कि डीसी जनरेटर में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा D pole shoe. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। इसमें डीसी जनरेटर का नाम पूछा है। वापस देखो आपको क्या पूछा है, what is the name of DC generator, DC generator का नाम क्या है। ये देखो आप वापस इसके अंदर ये आपको बताया गया है। अब देखो इसके अंदर डीसी जनरेटर के भाग के नाम को आपको बताना है। इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, Separately excited generator, option number D, क्योंकि इसके अंदर एक डीसी सोर्स को अलग से सप्लाई के लिए दिखाया गया है, इस कारण से ये कौन सा हो जाएगा? Separately excited generator. अगला क्वेश्चन है आपका, जनरेटर के द्वारा किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है? तो डीसी जनरेटर क्या करता है? हमेशा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा के रूप में परिवर्तित करता है। तो इस ऑप्शन का यानी इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो आपका हो जाएगा डी, यानी मैकेनिकल यानी यांत्रिक ऊर्जा को जनरेटर हमेशा क्या करता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन, क्वेश्चन नंबर नौ, डीसी जनरेटर में फील्ड का क्या नाम है? अब इसमें भी देखो वापस आपको ये, इसमें आपको क्या दे रखा है, एक वापस आपको एक डायग्राम पूछा है। ये देखो ज़्यादातर क्वेश्चंस आपको डायग्राम से रिलेटेड ही पूछ रहे हैं, तो आप इस डायग्राम को, क्वेश्चंस को अच्छी तरह से याद रखें कि इसका आंसर क्या होगा और उसको एग्जाम अगर आए तो आपको उसका सही ढंग से उसका उत्तर देना है। तो क्वेश्चन नंबर नौ में पूछा है डीसी जनरेटर की फील्ड का क्या नाम है, तो इसका करेक्ट आंसर है आंसर नंबर डी, इसका करेक्ट आंसर है आपका answer number D, cumulative compound generator. ये क्या दे रखा है? Cumulative compound generator. Cumulative compound generator के अंदर जो परिणामी फ्लक्स का मान होता है वह दोनों प्रकार के फ्लक्स के योग के बराबर होता है, यानी जो टोटल फाई होगा वो होगा phi S H plus phi S E, यानी सीरीज का जो फ्लक्स होगा और समानांतर के अंदर जो फ्लक्स होता है उन दोनों के फ्लक्स के योग के बराबर होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दस, डीसी जनरेटर का सिद्धांत क्या है? कि डीसी जनरेटर का प्रिंसिपल क्या है, डीसी जनरेटर किस सिद्धांत के ऊपर कार्य करता है। इसमें देखो आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन चारों ऑप्शन में से इसका करेक्ट आंसर क्या होगा ये तो सभी को पता होना चाहिए कि डीसी जनरेटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है। तो इसके अनुसार इसका जो ऑप्शन के हिसाब से इसका करेक्ट आंसर है आपका डी, फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम। और ये क्या होता है नियम कि यदि किसी धारावाही चालक को किसी चुंबकीय क्षेत्र में अवस्थित किया जाता है तो उसमें प्रेरण के कारण उसमें विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। यही फैराडे का विद्युत चुंबक का प्रेरण नियम कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गतिशील रूप से प्रेरित ईएमएफ की गणना करने का सूत्र क्या होता है? यानी जो गतिशील रूप से ईएमएफ प्रेरित हो रहा है उसका फॉर्मूला क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर है आपका B L V sine theta, जो आपको ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा C, B L V sine theta. Next question देखते हैं, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के लिए किस नियम का उपयोग किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है डी, फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल। अगला क्वेश्चन, डीसी जनरेटर के भाग का नाम पूछा है आपको। तो वापस ये आपको एक डीसी जनरेटर के, ज़्यादातर डीसी जनरेटर के पार्ट्स और डीसी जनरेटर के जो कितने प्रकार के होते हैं उनके बारे में आपको क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसका पार्ट्स का अगला क्वेश्चन आपको देखो, इसी क्वेश्चन में वापस आपको डीसी जनरेटर के भाग का नाम पूछा है, तो इसका जो आंसर है वो है डी, योक, फ्रेम या बॉडी भी कहते हैं इसको। तो ये डायग्राम किसका हो गया आपका, योक, फ्रेम या बॉडी का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह, चार पोल डीसी जनरेटर के ड्यूप्लेक्स लैप वाइंडिंग में समानांतर कितने रास्ते होते हैं? वापस बोल रही हूँ, चार पोल डीसी जनरेटर के ड्यूप्लेक्स लैप वाइंडिंग में कितने समानांतर रास्ते होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है आपका सी। और ये क्यों होगा? क्योंकि इसमें हमेशा इसका जो फॉर्मूला होता है वह होगा पोल की संख्या इंटू फ्लैक्स। क्या होगा? पोल की संख्या इंटू फ्लैक्स। तो इसमें आपको पोल की संख्या कितनी दे रखी है? इसमें आपको पोल की संख्या दे रखी है, कितनी दे रखी है आपको? चार। तो चार इंटू ड्यूप्लेक्स दे रखा है, तो इसमें चार इंटू ड्यूप्लेक्स यानी दो, तो चार को दो से गुणा किया तो इसका आंसर कितना हो गया? आठ। तो इसका करेक्ट आंसर कितना हो गया आपके? आठ। ठीक है, आठ हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन वापस देखो, डीसी जनरेटर के भाग के नाम को बताइए कि आपको डीसी जनरेटर के किस भाग के नाम को इसमें बता रहे हैं, आपको डायग्राम के अंदर आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर है आपकी armature laminated core. Armature core है जो लैमिनेटेड की हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीसी जनरेटर में इंटरपोल कैसे जुड़े हुए होते हैं? तो डीसी जनरेटर में इंटरपोल कैसे जोड़ते हैं? तो डीसी जनरेटर में पहले तो इंटरपोल होते क्या हैं, जो मुख्य जो पोल होते हैं उनके साथ में जो अतिरिक्त छोटे-छोटे पोलों को जोड़ा जाता है उसे क्या बोलते हैं अपन, इंटरपोल बोलते हैं। और जो इंटरपोल की जो संख्या होती है वो हमेशा मुख्य जो पोल होते हैं उनकी संख्या के बराबर होती है। और इंटरपोल हमेशा आर्मेचर के साथ सीरीज के सीरीज में जोड़े जाते हैं। तो इसमें इसका करेक्ट आंसर है ए, आर्मेचर के साथ श्रृंखला में। श्रृंखला का मतलब होता है सीरीज में, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर आपके क्या हो जाएगा? ए, आर्मेचर के साथ सीरीज में। अगला क्वेश्चन है, एक स्वयं उत्तेजित डीसी जनरेटर में अवशिष्ट चुंबकत्व की आवश्यकता क्या होती है? यानी इसमें अवशिष्ट चुंबकत्व की आवश्यकता क्यों होती है? तो चार ऑप्शन दिए हुए आपको, देखो इसमें से इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका build up the voltage. Voltage को निर्माण करने के लिए अवशिष्ट चुंबकत्व की आवश्यकता होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह, डीसी मशीनों में वे कौन से दो बिंदु हैं जो ब्रश संपर्क प्रतिरोध को मापते हैं? इसका उत्तर क्या हो जाएगा आपका? क्वेश्चन नंबर अठारह, इसका आंसर है आपका सी, ब्रश और कम्यूटेटर के बीच प्रतिरोध। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, किस वोल्टेज ड्रॉप को एक्स के रूप में चिन्हित किया गया है? आपको ये एक इसका डायग्राम बताया गया है, आपका इसका एक वेव, इसका आपको एक, एक वेव फॉर्म के अंदर इसका डायग्राम बताया गया है, जो लोड करंट और टर्मिनल वोल्टेज के बीच में आपका एक इसका विशेषता कैरेक्टरिस्टिक्स का एक डायग्राम इसमें आपको बताया गया है, जो किस वोल्टेज ड्रॉप को दर्शा रहा है। तो इसका जो आंसर है वो है इसका सी, आर्मेचर रिएक्शन ड्रॉप। अगला क्वेश्चन है, कंपाउंड जनरेटर का नाम क्या है यदि शंट फील्ड आर्मेचर के साथ समानांतर में जुड़ा हुआ है? वापस क्वेश्चन को देखो, कंपाउंड जनरेटर का नाम क्या है यदि शंट फील्ड है वह आर्मेचर के साथ समानांतर में जुड़ा हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर है आपका D, short shunt compound generator. तो आज की क्लास में मैंने आपको जो ITI Electrician Second Year है उसके निमी के जो इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज़ का मॉड्यूल फर्स्ट के 20 क्वेश्चंस को सॉल्व कराया है। इन क्वेश्चंस को आप अच्छी तरह से समझें। या आपके आईटीआई के अलावा जो अदर आप आईटीआई से रिलेटेड कंपटीशन एग्जाम देंगे उसमें आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगे। तो आज की क्लास को यहीं पे समाप्त करती हूँ। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और वीडियो आप पूरी देखें। यदि कोई भी स्टूडेंट इस चैनल से नया जुड़ा हुआ है तो पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you.